अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स तो आज हमने अपनी मैथ्स की एक्सरसाइज नंबर 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4 और 5 कंप्लीट करना है। जी बेटा तो हमारे पास एक्सरसाइज नंबर 1.2 है, जिसका क्वेश्चन नंबर 4 है। If P is equal to set of prime numbers अगर एक P set of prime numbers है, एक सेट है प्राइम नंबर्स का, उसका नाम है P and C set of composite numbers और सी इक्वल है सेट ऑफ कॉम्पोजिट नंबर्स के देन फाइंड क्या करना है पी यूनियन सी पी और सी के सेट का यूनियन लेना है and P intersection C P और सी के सेट्स का इंटरसेक्शन लेना है। तो सबसे पहले बेटा सोल्यूशन में हम इनके P is equal to set of prime numbers लिख लेते हैं। तो ये जो हमारा हम देखेंगे कि ये जो पी है, ये सेट ऑफ प्राइम नंबर्स था तो सेट ऑफ प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? ऐसे नंबर्स जिनके दो फैक्टर्स हों, वो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था तो उसमें नंबर्स आते हैं टू थ्री फाइव सेवन और इस तरह से वो चलते जाते हैं, कभी ख़त्म नहीं होते। उसके बाद बेटा कॉम्पोजिट नंबर से कॉम्पोजिट नंबर्स वो वाले नंबर्स होते हैं जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर्स हों। जैसे ये इसमें आएगा, ये फोर सिक्स एट नाइन टेन और इस तरह से ये आगे चलता जाएगा, कभी ख़त्म नहीं होगा। तो ये हो गए हमारे प्राइम नंबर्स और ये हो गए हमारे कॉम्पोजिट नंबर्स। तो अब बेटा इसका पहला पार्ट हम सॉल्व करते हैं, जो हमारे पास है पी यूनियन सी वाला। तो हमारा जो क्वेश्चन है पी यूनियन सी, ये इक्वल होगा पहले पी के सेट का। तो हमारे पास जो पी का सेट है वो आएगा टू थ्री फाइव सेवन और ये चलता जाएगा और ये बेटा इसका यूनियन का साइन। ये स्टेप आपने बेटा लाजमी करना है। उसके बाद अब कॉम्पोजिट नंबर्स का सेट आ जाएगा और ये चलता जाएगा, कभी ख़त्म नहीं होगा। इसका मतलब ये जो पी यूनियन सी है, इनका जब हमने यूनियन लिया तो यूनियन में हम बेटा क्या करते थे, दोनों सेट्स के एलिमेंट्स को मिलाकर लिख देते थे एक ऑर्डर के साथ, एक तरतीब के साथ। अगर कोई नंबर दो दफ़ा आ रहा है, एक नंबर इधर भी आ रहा है और इधर भी हो, फिर भी हम उसको इसमें एक दफ़ा ही लिखते थे। तो यहाँ पे हम इन सब नंबर्स को जब मिला के लिखेंगे तो ये टू से स्टार्ट हो रहे हैं, टू के बाद थ्री और फिर आना चाहिए फोर, वो यहाँ है, उसके बाद आना चाहिए फाइव और फिर आना चाहिए सिक्स, सेवन और एट। इस तरह से दोनों को जब हम मिला के लिखेंगे तो इनके जितने भी दरमियान में नंबर्स आ रहे हैं सारे पूरे हो रहे हैं। इसका मतलब इनका यूनियन होगा टू थ्री 4 5 6 7, और ये बेटा इस तरह से चलता जाएगा, कभी ख़त्म नहीं होगा। ये जो पी यूनियन सी होगा उनका इन यूनियन का आंसर ये होगा कि हमारे पास जो प्राइम नंबर्स और कॉम्पोजिट नंबर्स का जब हमने यूनियन लिया तो इन दोनों के नंबर्स को मिला कर लिख दिया। तो ये बेटा इसका एक क्वेश्चन हो गया। इसका अब एक दूसरा पार्ट करते हैं। दूसरा पार्ट था हमारे पास पी इंटरसेक्शन सी वाला। इसके लिए भी हम क्या करेंगे, पी का पहले सेट लिखेंगे 2 3 5 7 और इस तरह से ये चलता जा रहा है, और ये बेटा इंटरसेक्शन का साइन। और अब कॉम्पोजिट नंबर्स का सेट लिखेंगे, और चलता जा रहा है और कभी ख़त्म नहीं होगा। तो अब बेटा इसका इंटरसेक्शन देखते हैं कि हमारा इंटरसेक्शन क्या आएगा। इंटरसेक्शन में हम ये देखते थे कि दोनों में कॉमन एंट्रीज क्या हैं, कॉमन एलिमेंट्स क्या हैं। ये दोनों में जो कॉमन होता था वो उसका इंटरसेक्शन आ जाता था। तो इसमें 2 है, 3 है, 5 7 और इसमें 2 3 5 7 नहीं है। इसका मतलब इन दोनों में जो डिफरेंस है वो चेंज है। इन दोनों में कोई नंबर ऐसा नहीं है जो एक दूसरे से मिलता हो। तो इसका एक आ जाता है एम्प्टी सेट। एक सेट हम लिख देते हैं जिसके अंदर कुछ नहीं लिखा जाता, तो उसको बेटा हम बोलते हैं एम्प्टी सेट। एक ऐसा सेट होता है जिसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं होता। तो बेटा ये जो क्वेश्चन नंबर 4 था इसके दोनों पार्ट हमने सॉल्व कर लिए। तो अब बेटा हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 के ऊपर। तो ये जो बेटा इसका होगा ये आंसर होगा। अब क्वेश्चन नंबर 5 पर मूव करते हैं। जी बेटा, तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5 है जिसमें उसने हमें तीन तरह के सेट्स दे दिए गए हैं, ए, बी और सी, और उसने हमें कहा है कि फाइंड करें A union into B union C. तो इसमें बेटा सबसे पहले ख्याल रखना है कि ये जो ब्रैकेट्स लगी हुई हैं, जिन्हें हम पैरेंथेसिस भी कहते हैं, इन्हें ये जो वाली हमारी ब्रैकेट्स हैं या इन्हें हम स्मॉल ब्रैकेट्स भी कहते हैं, ये इनके अंदर जो भी ऑपरेशंस होंगे वो पहले परफॉर्म होंगे, यानी कि बी यूनियन सी पहले लिया जाएगा और जो आंसर आएगा वो हम ए के साथ उसका यूनियन लेंगे। तो इसका सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं बेटा। तो ये हमारा A union B union C equal होगा, इसी तरह से ए का सेट, ए का सेट है ए सी डी एफ का, ये यूनियन का साइन और ये आ गई ब्रैकेट। और अब बी का सेट, ये है हमारे पास बी सी एफ और जी। तो ये बेटा मेरे पास स्पेस नहीं है तो इसको मैं यहाँ लिख रहा हूँ, आपने एक ही लाइन में लिखना है। तो ये हमारे पास है, यह मैं यहाँ लिख रहा हूँ यूनियन और यहाँ पर सी का एफ जी एच और ये ब्रैकेट क्लोज हो गई। इसका बेटा आगे जो आंसर आएगा तो ये बेटा वैसे का वैसे ही रहेगा क्योंकि ये एंड पर सॉल्व होगा। तो ये होगा A C D F union और अब हम देखते हैं कि इनका यूनियन लेने से आंसर क्या आएगा। यूनियन में हम बेटा क्या करते थे, एक ऑर्डर के साथ दोनों सेट्स के एलिमेंट्स को मिलाकर लिख देते थे। तो सबसे पहले बेटा ये बी से स्टार्ट हो रहा है तो सबसे पहले आएगा बी, उसके बाद आता है सी। सी टू टाइम्स आ रहा है लेकिन हम इसको एक ही दफ़ा लिखेंगे। इसी तरह से ये आएगा एफ, जी और ये एच। ठीक हो गया बेटे, ये हमारा पार्ट इसका सॉल्व हो गया। अब हमने ये वाला पार्ट सॉल्व करना है। तो इनको जब हमने यूनियन लिया तो अब मिला के लिखना है, तो सबसे पहले बेटा ए आएगा, उसके बाद बी, सी, ये डी। अब इसके बाद ई आना चाहिए लेकिन इन दोनों सेट्स में ई नहीं है, तो उसके बाद वाला देखते हैं। A B C D E, इसके साथ आएगा एफ, फिर जी और ये एच। तो बेटा ये इसका जो दोनों का जो यूनियन है, जो पहला पार्ट है A union into B union C, उसका बेटा ये एट the end answer होगा। ठीक हो गया बेटे। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर 5 का पहला पार्ट कर लिया है। तो अब बेटा मैं इसका आप लोगों का होमवर्क बता देता हूँ। तो हमारे पास ये एक्सरसाइज नंबर 1.2 है, इसका बेटे क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो और क्वेश्चन नंबर 5 का दूसरा पार्ट आप लोगों ने खुद से होमवर्क करना है ताकि आप लोगों को भी खुद से इनको समझ आ सके। तो ठीक है बेटे, अब हम वाइंड अप करते हैं इसको। ये हमने क्वेश्चन किया, तो इसका जो क्वेश्चन नंबर 3 है 1.2 का वो, और क्वेश्चन नंबर 5 का दूसरा पार्ट, ये आप लोगों ने खुद से होमवर्क करना है। तो ठीक है बेटे, अल्लाह हाफिज़।